गुट मॉर्निंग बच्चों कैसे हैं आप बच्चों आज हम हिंदी में करेंगे चित्र देखकर चित्र देखकर नाम दिखिए चित्र देखकर नाम लिखिए हमने प्रीविस क्लासेज में दो, तीन वर चार अक्षर वाले शब्दों का अभ्यास कर चुके हैं हम आज हम उनी में से दो, तीन, चार या बिनामाता वाले शब्दों के चित्र देखकर उनके नाम हमें लिखने हैं ठीक है यह किसका पिच्चर है बिटां सड़क किसका पिच्चर है सड़क तो हम यह लिखेंगे सड़क कप सड़क यह किसका पिच्चर है कप किसका पिच्चर है कप तो हम यह लिखेंगे कप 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 यह किसका पिच्चर है फल किसका पिच्चर है फल तो हम यह लिखेंगे फल फल यह किसका पिच्चर है कालम किसका पिच्चर है कालम तो हम लिखेंगे कलम कलम यह किसका पिच्चर है जग किसका पिच्चर है जग तो हम लिखेंगे यह जग जग यह किसका पिच्चर है तब किसका पिच्चर है तब तो हम लिखेंगे तब तब यह किसका पिच्चर है कमल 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 अद्दिरक अ-द-र-क अद्दिरक यह किसका पिच्चर है जग अ-जग अ-जग जग जग यह किसका पिच्चर है बरगद किसका पिच्चर है बरगद तो हम यह लिखेंगे ब र ग दद बरगद जग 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 किसका पिच्चर है बरतन ब र त न बरतन थीक है तो बेटें आपको चित्रे देखकर शब्द लिखने हैं चित्रे देखकर उनके नाम लिखने हैं सडक कप फल कलम जग टब कमल अद्रक अजगर बरगद बरतन ठीक है आपको चित्रे देखकर उनके नाम लिखने हैं तो बेटा आपको क्या करना है और आपकी वर्कुक में अगर और कोई पिच्चर से थै तो आप उनके नाम देखकर लिखेंगे ठीक है और यह अपनी workbook में भी करना है और workbook में भी करना थीक है